है अग्धाईR वाला कि अक्षिद। चूरत मैं अैं तो मैं आपको बता दू narrow वो चीज़ उसमें एक इन आता है जिन तो आप सभी लोग को जानते हो वह जीन बताएगा कि आपके दिमाग में आप क्या सोच रहे किस केरक्टर के बारे में सोच रहे वो आपको जादू जैसे दिखाएगा तो मैं तो इसके लिए बहुत एकसाइटेड हूँ सबसे पहले स्वाकत किजी हमारे साथी हमारे दोस्त फ्रेश बाई आ जाएगे तो नमस्कार है यह इस विडियो में नमस्कारग कैसे अब भी नमस्कार बाद में अभी हम जानेगे की क्या यह अकिनेटर यह जिन परशड़ को जानता है तो सबसे पहले अपने फ्लिज भाई के साथ ही वह हम बुला लेते हैं अपने वीडियों में तो आजाओ बाई इसको तो प्रिव यह अपना दोस्त साथी नमस्कार बच्चार मैं फ्लेश हो नमस्कार ये तो बहुत साथी रहे बच्चे को बच्चा नहीं कहना छोड़िए अब हम इस बच्च चोड़िये इस साथी को हम पुछेंगे कुछ सवाल जो अक्रिणेटर एप में है अपने मोबाइल में है उसमें हम को चलाएंगे अप्लिकेशन को और देखते हैं कि फ्लिश्पाय को जानता है कि नहीं तो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइज अब हम अपने चस्में वस्ट में लगा के आ गए है एक जुनून के साथ कि हम अब आपको दिखाएंगे कि मुझे पता नहीं है यसा मान होता है तो आप तयार रहें और इस वीडियो को फूरा देखना आपका केरेक्टर रहे वह इसके पास गैमिंग चनल है वो जो केरेक्टर है आपको जानता है अब ही नहीं जानता है कि थोड़ा थो शूह लोगा है तो थोड़ा तोन है कि आवर सीन लाग के आर करेक्टर नेख्ड जीट इस पूछते हैं कि इसने क्या सुचा है तुन्हें किस करेक्टर का नाम सुचा पहले बता दे पुब्लीक को जिससे कोई फ्रेक ना लगी बता दे चल दूरी मुद्ध को इसमें पहला सवाल है ड़्योर केरेक्टर है वाव बेल रंडी है उसके पास अपके करेक्टर फिमेल है त्री है नूँ यह टेज़ एव बलेक यह वाल है नूँ काले पाल टाइम मसीन उसके पास टाइम मसीन है यह यह ज़िए यह टेज़ यह ट्रेज़ केरेक्टर है वान अदरबल डोग नो कि यह तो जादो हो गया इसमेदर दोरी मॉन ही बता रहे है आप देख सकते हैं यह कि आपको पाई चान पाई लेगें कब जब आप फेमस होंगे अगर कोई केरेक्टर आपका फेमस और उसे आप सोच रहे तो वो कुछ सवाल आपको पूछेगा और आपको बताएंगा कि यह केरेक्टर यह है पहले हमने फेलेश भाय को सोचा तो वो भी फेमस नहीं है तो उनका नहीं बता है लेकिन दूसरा दोरी मॉन का सोचा तो उस अकिनेटर ने ढूंड लिया है तो बस आज की वीडियो में इतना ही और हाँ इस सभी एप्लिकेशन को बारे में में आपको डिस सब्सक्राइब में तब तक लिए जाए पर चल बच्चा काने के लिए जाए बूख लगी होगी ना